Welcome guys, JK Loan Job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए JK Loan Job चैनल को और पाते रहिए इसी प्रकार के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी एग्जाम के लिए। सो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जूलॉजी चल रहा था, उसमें पार्ट फर्स्ट हम डिस्कस कर चुके थे। पार्ट फर्स्ट अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, देख लेना, इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के मिलते रहेंगे हमारे इसी चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आपकी जूलॉजी का पार्ट टू है। पहला क्वेश्चन है, वह पेशियां जो हृदय के लयबद्ध संकोचन एवं विकास में सहायक करती है। Which muscles help in rhythmic contraction and relaxation of the heart. हृदय पेशी, कोमल पेशी, ऐच्छिक पेशी या फिर धारीदार पेशी। Cardiac muscle, smooth muscle, skeletal muscle या फिर स्ट्रिक्ट मसल्स। पहले आपको बताना है, अपने माइंड में वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है कि ये सही हो सकता है आपके ख्याल से, और इसके बाद let me check. I hope आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका हृदय पेशी यानी कि कार्डियक मसल्स। ठीक है, वह पेशी जो हृदय के लयबद्ध संकोचन का विकास सहायक है तो वह है कार्डियक मसल। ओके, मसल से क्वेश्चन बन सकता है, मसल वाले चैप्टर को थोड़ा सा देख लेना। कौन सा सूक्ष्म जीव यानी कि कौन सा सूक्ष्म जीव सिट्रिक अम्ल के उत्पादन में सहायक होता है? Which micro organism help in the production of citric acid? E coli, lactobacillus, Clostridium botulinum या फिर एस्परजिलस नाइगर। कौन सा सूक्ष्म जीव साइट्रिक अम्ल के उत्पादन में सहायक होता है? I hope आपने टिक अवश्य लगाया होगा। किसी ने ई कोलाई पे लगाया होगा, किसी ने लैक्टोबैसिलस पे, किसी ने क्लोस्ट्रीडियम पे, क्लोस्ट्रीडियम पे, ठीक है, किसी ने एस्परजिलस नाइगर पे। जिस पे भी लगाया बहुत बहुत धन्यवाद, कम से कम आप टिक तो लगा रहे हो, ठीक है, क्योंकि अगर गलती होगा तब आप कुछ सीखोगे, अगर सही पे लगाते हो तो भी आपको अपना गहराई का पता चलेगा कि हाँ हाई लेवल पे सही टिक लगाया, और जो गलत लगाते हो उसको भी अपना लेवल पता चल जाएगा कि कितनी गहराई पे हमें, कितने गहरे पानी में हमें। राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एस्परजिलस नाइगर। कौन सा सूक्ष्म जीव साइट्रिक अम्ल के उत्पादन में सहायक होता है? Aspergillus niger. Next question, enzyme की निष्क्रिय अवस्था है inactive form of enzyme, isomerase, ligases, zymogen या फिर लाइजेज।
बताओ। सो, आपने सिलेक्ट कर लिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका जाइमोजेंस। ठीक है, जिन्होंने इस पर टिक लगाया तो बहुत बहुत धन्यवाद, और जिनने गलत लगाया तो सीख लेना, अपने आप को सजा देना कि इसी वीडियो को कम से कम तीन चार बार देखना है और सारे वीडियो को देखना है ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाए। अगला जो क्वेश्चन है, मधुमक्खी पालन यानी कि एपीकल्चर। अब आपको बहुत सारे को पता नहीं होता कि मधुमक्खी पालन की एपीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है, तो वो होते हैं मधुमक्खी पालन। मधुमक्खी पालन में अनिश्चित अंडे किसके द्वारा बनाए जाते हैं? In apiculture unfertilized egg produce, रानी द्वारा, ड्रोन द्वारा, प्रकर्वी या इनमें से कोई नहीं। बताओ। मधुमक्खी पालन में अनिषेचित अंडे किसके द्वारा बनाए जाते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ड्रोन द्वारा। ओके, अगला क्वेश्चन, वह कौन सा रक्त समूह है जिसमें प्रतिजन ए बी के खिलाफ कोई एंटीबॉडी नहीं पाई जाती? Which blood group individual does not contain any antibody against each A B antigen? O B A B A. पता है ना ब्लड के बारे में तो सबको पता होगा ना, R B C W C platelets अंदर का जो मटेरियल है ब्लड ग्रुप के बारे में आपने सबने पढ़ा होगा। ठीक है, और जैसे कि हमने बता रखा है कि हमारा GK MCQ MK channel है, वहाँ पर भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के क्वेश्चन आपको मिलते हैं। ठीक है, अगर आपने इसको फॉलो नहीं कर रखा है इस चैनल को तो फॉलो कर लेना, लिंक नीचे दे दिया है हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में, ताकि आपको दुगना पोषण मिल सके दोनों चैनलों से। ठीक है, वह कौन सा रक्त समूह है जिसमें प्रतिजन ए बी के खिलाफ कोई एंटीबॉडी नहीं पाई जाती? Right option is A B, यानी कि थर्ड वाला राइट ऑप्शन है आपका। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में अंतःस्रावी प्रणाली के लिए तंत्रिका नियंत्रण होता है। In human which is the neural control centre for all endocrine system? मनुष्य में अंतःस्रावी प्रणाली के लिए तंत्रिका नियंत्रण केंद्र होता है अधिवक्र ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि, हाइपोथैलेमस ग्रंथि या फिर थायराइड ग्रंथि। गाइस हम आपको बता दें ये जितनी भी ग्रंथियां हैं ना आपके ह्यूमन बॉडी में, सिर से लेकर पैर तक जितनी भी ग्रंथियां हैं आपको सारी मालूम होना चाहिए और सभी ये फंक्शंस हार्मोन आपको मालूम होना चाहिए। और ये हमने पढ़ा चुके हैं GK MCQ MK channel में हमने पढ़ाया था, आपको जाके देख लेना उस चैनल पे वीडियो की लिस्ट में आपको मिल जाएगा हार्मोन वाला चैप्टर। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ और बहिःस्रावी ग्रंथियाँ दोनों को अच्छे से पढ़ाया था, तो इस चैनल पे जाके देख लेना, लिंक नीचे दे दिया इस चैनल का। मनुष्य में अंतःस्रावी प्रणाली के लिए तंत्रिका नियंत्रण केंद्र होता है। सो आपने भी सिलेक्ट कर लिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका हाइपोथैलेमस। ठीक है, ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है गाइज, ज़िंदगी भर आपके काम में आने वाले, आपकी ज़िंदगी में हमेशा काम आएंगे, क्योंकि कंपटीशन आप तो दोगे सही, स्टूडेंट जो हो, पढ़ने वाले जो हो, तो काम तो आएंगे सही आपके। मानव शुक्राणु के किस भाग में अनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है? Most important question. In human sperm which part contain the genetic material? Acrosome, pronucleus या फिर सेंट्रोल या फिर फ्लैजिलम। किस भाग में? शुक्राणु के भाग तो आपको पता ही होंगे ना, शुक्राणु अंडाणु सबने पढ़ चुके हैं बायोलॉजी में आप, और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये वाला। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका प्रोन्यूक्लियस, ठीक है, ऑप्शन सेकंड। इसमें होता है अनुवांशिक पदार्थ, ठीक है, प्रोन्यूक्लियस में। ओके नेक्स्ट, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी शिकायत हो, कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी डाउट हो तो सीधा कमेंट कर देना, ताकि आने वाले वीडियो में उसका हम आपको सॉल्यूशन बता सके। ओके, अफ्रीका में लोगों में होने वाली नींद की बीमारी एक खतरनाक रोग है, ये किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? Most important question. Sleeping sickness in a dangerous disease within the people of Africa Africa cause by which protozoa? Entamoeba histolytica, Giardia lamblia, Trypanosoma, Plasmodium. और गाइज हमने जैसे बता रखा है कि आपको फिजिक्स के नोट्स, केमिस्ट्री के नोट्स कहाँ मिलेंगे? हमारे फेसबुक पेज पे। सो अगर आप फेसबुक इंस्टाग्राम का यूज करते हो तो फेसबुक इंस्टाग्राम पे हमको फॉलो कर सकते हो। हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में। ओके, डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी जानकारी आपको मिल जाएगी, जाके चेक कर लेना। I hope आपने इसका राइट ऑप्शन सोच लिया होगा। इसका जो राइट ऑप्शन होगा ट्रेपेनोमा, ठीक है, ट्रेपोनोमा प्रोटोजोआ से होता है। अगला क्वेश्चन, अग्नाशय में वसा पाचन को बढ़ावा देने वाले एंजाइम को कहा जाता है। Fat digestion is also promote by enzyme from the pancreas known अग्नाशय लाइपेज, न्यूक्लिएज, प्रोटीएज या फिर एमाइलेज। अग्नाशय में वसा पाचन को बढ़ावा देने वाले एंजाइम को कहा जाता है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका अग्नाशय लाइपेज। अगला क्वेश्चन, रेटिना में उपस्थित दो कसी कोशिकाएं जो प्रकाश ग्रहण करने तथा रंगों को पहचानने में सहायक है। The two cell present in the retina allow contain conscious light perception and visual including colour. Rod एवं शंकु, डेंड्रिटिक माइक्रोग्लियल, एक्सोन एवं न्यूरॉन, इनमें से कोई नहीं। राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका रोड एवं शंकु। अगला क्वेश्चन, पित्त के द्वारा वसा का पाचन होने की प्रक्रिया कहलाती है। The process of digestion of fat by bile is known as ammonification, emulsification, nitrification, esterification. पित्त के द्वारा वसा का पाचन होने वाली प्रक्रिया कहलाता है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा इमल्सिफिकेशन। ठीक है, और बहुत सारों ने सही बताया होगा, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा GK MCQ MK channel और हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ, डिस्क्रिप्शन में जाके फॉलो कर लेना। अगर अधिक जानकारी चाहिए, हमसे जुड़ना रहना चाहते हो तो आप। अमोनिया और अमोनियम आयनों के तनाव एक्सक्रेशन को कहते हैं excretion of ammonia and ammonium ions, अमोनीकरण, एमनोसिस, एमनोटिज्म या फिर एमनियोटिक। अमोनिया और अमोनियम आयनों के तनाव को कहते हैं। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एमनोटिज्म। और अधिक जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक में दी हुई है।